और उसके बाद चित्रकूट जाएँगे पीएम मोदी। रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल यहां पर तस्वीरों में देख पा रहे हैं आप। बेहद महत्वपूर्ण है ये दौरा और कई सौगातें प्रधानमंत्री Narendra Modi अपने इस दौरे के दौरान देंगे। पहले Prayagraj वो पहुंच चुके हैं, यहां पर डेढ़ दो घंटे का करीब पूरा कार्यक्रम प्रधानमंत्री Narendra Modi का रहेगा। इसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi यहीं से चित्रकूट के लिए रवाना हो जाएंगे और चित्रकूट में किसानों को कई सौगातें देंगे पीएम मोदी। किसान सम्मान निधि योजना के जो लाभान्वित किसान हैं उनके बीच जाकर उन्हें संबोधित करेंगे। इसके अलावा बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास भी पीएम मोदी की ओर से किया जाएगा। पूरे कार्यक्रम को प्रधानमंत्री के देखते हुए आज बेहद ही खास तैयारियां की गई हैं। सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद है, कई जगह पर रूट डाइवर्ट किए गए हैं। और ये मंच की तस्वीर देख रहे हैं आप, जहां पर इंतजार प्रधानमंत्री Narendra Modi का किया जा रहा है। यहां पीएम मोदी पहुंचेंगे मंच पर, दोनों मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा की मौजूदगी, कई कैबिनेट मंत्रियों की मौजूदगी रहेगी यहां पर। और अब से कुछ ही देर में यहां मंच पर प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचने वाले हैं। एयरपोर्ट पर वो पहुंच चुके हैं, जहां की सीधी तस्वीरें आपने देखी। रिसीव करने के लिए राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री Yogi Adityanath पहुंचे। अब Prayagraj का दौरा इसलिए खास हो जाता है क्योंकि यहां पर दिव्यांगजनों का ये पूरा कार्यक्रम है और दिव्यांगजनों को प्रधानमंत्री Narendra Modi की ओर से उपकरण वितरित किए जाएंगे।
दाहिनी तरफ कृत्रिम अंग वाले काउंटर पर, कान की मशीन वाले काउंटर पर जो भी लोग हैं वो सब पंडाल में आकर अपना स्थान ग्रहण करें, उस जगह को खाली कर दें।
कई दिव्यांग ऐसे जो कि लाभान्वित होंगे आज। इसके अलावा छह वर्ल्ड रिकॉर्ड भी आज Prayagraj में बनने जा रहे हैं। छह विश्व रिकॉर्ड आज बनेंगे, नए कीर्तिमान यहां पर स्थापित होंगे। तो इसलिए बेहद खास है प्रधानमंत्री Narendra Modi का ये दौरा। Prayagraj और चित्रकूट के दौरे पर हैं प्रधानमंत्री, पहुंच चुके हैं Prayagraj पीएम मोदी और चित्रकूट के गोंडा गांव में। इसके बाद बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की भी आधारशिला पीएम मोदी की ओर से आज रखी जाएगी। तो ये फिलहाल सीधी तस्वीरें Prayagraj से आप देख पा रहे हैं मंच पर। Prayagraj का ये परेड ग्राउंड जहां पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है, जहां पर दिव्यांगजनों को सहायक उपकरण वितरित करेंगे पीएम मोदी।
दाहिनी काउंटर पे जो भीड़ है वो तत्काल पंडाल में आकर अपने निश्चित स्थान पर आकर बैठे
दोपहर एक बजे इसके बाद चित्रकूट के लिए यहां से रवाना हो जाएंगे और चित्रकूट में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास पीएम मोदी की ओर से किया जाएगा।
और मोटराइज्ड ट्राईसाइकिल वाले हमारे लाभार्थियों को उनके सहयोगी के साथ लाकर यथाशीघ्र उनके स्थान तक पहुंचाने की कृपा करें।
तो करीब छब्बीस हजार आठ सौ चौहत्तर लाभार्थियों को उपकरण आज मिलने जा रहे हैं।
जिन भी लोगों की ड्यूटी इस कार्य के लिए लगाई गई है, अपने दायित्व को समझते हुए आप लाभार्थी को उनके सहयोगी के साथ लाकर स्थान पर बैठाना सुनिश्चित करें।
करीब दस हजार दिव्यांग लाभार्थी हैं इसमें। एयरपोर्ट पर स्वागत पीएम मोदी का सीएम योगी और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल की ओर से किया गया। ये फिलहाल मंच की आप तस्वीर देख पा रहे हैं। इंतजार यहां पर मंच पर प्रधानमंत्री Narendra Modi का किया जा रहा है।
एयरपोर्ट पर वो पहुँच चुके हैं और फिर हेलीकॉप्टर से अब सीधा परेड मैदान पहुँचेंगे पीएम मोदी। आयोजन स्थल से कुछ ही दूर पर हेलीपैड बनाया गया है और प्रधानमंत्री के यहाँ पहुँचते ही समारोह की जो औपचारिक शुरुआत है वो हो जाएगी। ये फ़िलहाल उस दौरान की तस्वीर जब पीएम मोदी एयरपोर्ट पर पहुँचे थे। फूल देकर उनका स्वागत किया गया एयरपोर्ट पर। कुछ कैबिनेट मंत्री मौजूद रहे, मुख्यमंत्री और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल मौजूद रहीं। अब यहाँ से सीधा हेलीकॉप्टर पर सवार होकर प्रधानमंत्री कार्यक्रम स्थल के लिए निकल चुके हैं। हेलीकॉप्टर से परेड मैदान पहुँचेंगे पीएम मोदी, जहाँ पर कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। आयोजन स्थल से कुछ ही दूरी पर हेलीपैड बनाया गया है और पीएम मोदी का इंतज़ार दूसरे विंडो में आप देख पा रहे हैं। कार्यक्रम स्थल की तस्वीर जहाँ पर हो रहा है पीएम का इंतज़ार। प्रधानमंत्री के पहुँचने के बाद समारोह जो है, जो पूरा कार्यक्रम है, इसकी औपचारिक शुरुआत हो जाएगी। महत्वपूर्ण दौरा है आज का, एक दिवसीय दौरा उत्तर प्रदेश का। Prayagraj पहले पहुँचे हैं और उसके बाद प्रधानमंत्री जाएँगे चित्रकूट। कई उम्मीदें चित्रकूट में रह रहे लोगों को प्रधानमंत्री के इस दौरे से। धर्मनगरी चित्रकूट को कहा जाता है और यहाँ दोपहर एक बजे के आसपास भरतकूप के गोंडा पहुँचेंगे पीएम मोदी। यहाँ पर करीब डेढ़ घंटे का कार्यक्रम रहेगा। कृषि प्रदर्शनी, पेयजल योजना का स्टॉल और डिफेंस कॉरिडोर और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की आधारशिला पीएम मोदी आज चित्रकूट में रखेंगे। ये फ़िलहाल तस्वीरें उस वक्त की देख पा रहे हैं आप जब प्रधानमंत्री Narendra Modi यहाँ पहुँचे। एयरपोर्ट पर स्वागत पीएम मोदी का किया गया। तो अपने दौरे के दौरान कई हज़ारों करोड़ों रुपए की योजनाओं की सौगात प्रधानमंत्री Narendra Modi की ओर से दी जाएगी। चित्रकूट में बटन दबाकर प्रधानमंत्री बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास करेंगे। जनसभा को भी संबोधित किया जाएगा पीएम मोदी की ओर से। तो आज का जो पूरा कार्यक्रम है प्रधानमंत्री का, वो दोपहर दो तीन बजे तक का रहने वाला है उत्तर प्रदेश में। तस्वीरें उस दौरान की जब प्रधानमंत्री यहाँ पर पहुँचे। Prayagraj और चित्रकूट का दौरा आज पीएम मोदी का। विशाल का हम रुख कर लेते हैं। Prayagraj से विशाल हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे संवाददाता। विशाल, कितना समय लगेगा एयरपोर्ट पर रिसीव करने के लिए? हमने तस्वीरों में देखा, सीएम योगी पहुँचे, राज्यपाल और कैबिनेट मंत्री पहुँचे। अब वहाँ से यहाँ तक का सफ़र कितना लंबा है? कितनी देर में मंच पर पहुँच जाएँगे पीएम?
देखिए, बस अब कुछ ही क्षणों के बाद Prayagraj प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचेंगे और यहां परेड ग्राउंड पर एक भव्य कार्यक्रम की तैयारियां हो चुकी हैं। और सबसे पहले मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँगा मंच की कि deputy CM Keshav Prasad Maurya, UP सरकार के तमाम मंत्री जो हैं वो मंच पर आ चुके हैं। और अभी से कुछ देर के बाद चूंकि CM Yogi Adityanath एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं, यूपी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी एयरपोर्ट पहुंची हैं और अभी से कुछ देर के बाद प्रधानमंत्री यहाँ पर परेड ग्राउंड आएंगे और यहाँ पर कई तरह के जो कीर्तिमान हैं वो आज बनाए जाएंगे। यूपी सरकार का ये दावा है, जिसमें तमाम जो दिव्यांगजन हैं उनको जो ट्राईसाइकिल देनी है उसका कीर्तिमान है। इसके साथ साथ जो परेड है दिव्यांगजनों की उसका कीर्तिमान है। इसके साथ साथ जो आज सबसे ज़्यादा बहुत महत्वपूर्ण जो कार्यक्रम है वो ये है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi आज दिव्यांगजनों से मन की बात करेंगे। इसके लिए 300 दिव्यांगजनों का चयन किया गया है जिनको एक बाकायदा एक हॉल है उसके अंदर जो है बैठाया गया है। वहाँ पर सीधे तौर पर प्रधानमंत्री।